हेलो बच्चों, आज हम लोग englishbalbharti std4th का lesson number 8, a great leader, इसको स्टडी करेंगे। अ ग्रेट लीडर यानी बहुत बड़ा नेता। तो कौन थे ये बहुत बड़ा लीडर, बहुत बड़े नेता? तो चलो देखते हैं बच्चों इस लेसन में किसके बारे में दिया हुआ है। Mahatma Gandhi was one of the greatest leaders of the world. तो ये लेसन किसके बारे में है बच्चों? महात्मा गांधी के बारे में। तो महात्मा गांधी कौन थे? One of the greatest leaders of the world, यानी सिर्फ भारत के ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के, पूरे विश्व के बहुत जो सबसे बड़े-बड़े लीडर्स गुजरे हैं उनमें से एक महात्मा गांधी थे। Other leaders win wars by hurting others and killing them. जो दूसरे नेता होते हैं, जो बड़े-बड़े लीडर्स होते हैं, वो ज़्यादा करके फौज के जनरल ऐसे होते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, लड़ाइयाँ जीतते हैं बड़ी-बड़ी, तो उसमें लड़ाई के अंदर दूसरे लोग को तकलीफ़ होती है और बहुत सारे लोग मारे भी जाते हैं। लेकिन महात्मा गांधी ने कैसी लड़ाई लड़ी? Mahatma Gandhi did not use any arms and weapons like guns, rifles और बॉम्ब्स। लेकिन महात्मा गांधी ने कोई भी आर्म्स या कोई भी हथियार, वेपन्स यूज़ नहीं किया, जैसे गन्स, बंदूक, राइफल्स या बम, ऐसे कोई भी तबाही वाले हथियार महात्मा गांधी ने यूज़ नहीं किए। And yet he won the war of India's independence. And yet, और फिर भी उन्होंने भारत के इंडिपेंडेंस यानी भारत की आज़ादी की जंग जीत ली बगैर किसी हथियार के। People lovingly called him Bapu और बापूजी। लोग उनको प्यार से बापू या बापूजी कहते थे। उसका मतलब क्या है? फादर ऑफ द नेशन, यानी नेशन के, हमारे देश के पिता, फादर ऑफ द नेशन। अब गांधी जी के बारे में और क्या दिया है बच्चों? Gandhi ji was a man of iron will. Gandhi ji कैसे थे इंसान? आयरन विल यानी दृढ़ शक्ति वाले। उनकी जो इच्छा थी वो लोहे के जैसी मजबूत थी। Once he decided to do something he did it, no matter how difficult it was. जब वो कोई चीज़ डिसाइड कर लेते थे, ठान लेते थे करना, तो वो उसको कर, कर गुजरते थे। नो मैटर यानी इससे बगैर परवाह कि हाउ डिफ़िकल्ट इट वॉज, कि वो चीज़ कितनी मुश्किल है, उसके परवाह किए बगैर वो जो चीज़ ठानते थे उसको करते ही थे। One day he decided that he would have an early morning prayer every day. एक दिन उन्होंने क्या फ़ैसला किया कि वो आज से हर रोज़ सुबह में अर्ली मॉर्निंग, एकदम सुबह सुबह प्रेयर यानी प्रार्थना सभा रखेंगे, हर रोज़ सुबह सुबह प्रेयर प्रार्थना करेंगे। From that day onwards he never miss the prayer. तो जिस दिन से उन्होंने ये ठान लिया उसके बाद से ये उनकी प्रार्थना कभी भी मिस नहीं हुई, कभी भी वो नहीं चूके। इतने वो दृढ़ निश्चय के इंसान थे।
Gandhi ji gave a lot of importance to truth, simplicity and non violence, that is not hurting others. Gandhi ji किसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे, किसको ज़्यादा अहमियत देते थे? ट्रूथ, ट्रूथ यानी सच्चाई, सिंप्लिसिटी यानी सादगी, और नॉन वायलेंस यानी किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना। ये उनके ज़िंदगी के उसूल थे। तो हमको भी ऐसे अच्छे अच्छे उसूल बच्चों अपनी ज़िंदगी में पैदा करना चाहिए। Gandhi ji dress was very simple. Gandhi ji के कपड़े बहुत साधारण से, से थे। Just a loin cloth, a dhoti worn above the knees and sometimes a shawl. तो क्या था उनका कपड़ा? एक धोती थी, लॉयन क्लॉथ यानी ऐसी धोती, छोटी सी धोती जो घुटने के भी ऊपर होती थी, उसको बोलते हैं loin cloth. And sometimes a shawl, और कभी-कभी अगर ठंड हो तो ऊपर शॉल भी लेते थे, वरना ऊपर ऐसे ही रहते थे। Could he not afford fancy fashionable clothes? क्या गांधी जी बहुत फैशनेबल और नए नए कपड़े नहीं खरीद सकते थे? ऑफ कोर्स ही कुड, वो ज़रूर खरीद सकते थे। But this simple loin cloth was a deliberate choice. लेकिन ये साधारण सा धोती एक डेलिबरेट चॉइस थी, जानबूझकर उन्होंने उसको इख्तियार किया था। How did he come to make this choice? तो क्या वजह हुई उनको ये धोती पहनने की, अच्छे अच्छे कपड़े पहनना क्यों छोड़ दिया उन्होंने? देखो यहाँ पिक्चर में तो दिया हुआ है, पहले वो कोट और ये नीचे दिया हुआ है और भी अच्छे अच्छे कपड़े पहनते थे। तो फिर आखिर ऐसे क्या उनकी ज़िंदगी में इंसिडेंट हुआ, वाक़या हुआ कि जिसके बाद से उन्होंने ये कपड़े पहनना छोड़ दिया? तो चलो पढ़ते हैं इस नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या दिया है। Once Gandhi ji was on a lecture tour in Odisha. एक बार गांधी जी ओडिशा एक भारत का एक स्टेट है, वहाँ पर लेक्चर टूर पे थे, यानी वहाँ जगह जगह जाकर उनकी सभाएँ होती थी, भाषण देते थे। Usually men and women gathered in large numbers to listen to him. Usually यानी ज़्यादा करके आदमी और औरत, औरतें दोनों जमा होती थी बहुत ज़्यादा तादाद में उनके बातों को, उनके भाषण को सुनने के लिए। In Odisha however women were not seen at these public meetings और लेक्चर्स। लेकिन ओडिशा में उनकी जो पब्लिक मीटिंग्स और लेक्चर्स हो रहे थे, भाषण हो रहे थे, जो सभा हो रही थी, वहाँ पर औरतें देखने को नहीं मिल रही थी, वहाँ पर औरतें नहीं आ रही थी। ऑन मेकिंग इंक्वायरीज, जब गांधी जी ने इंक्वायरी की, मालूमात की, चौकसी की, तो Gandhi ji found that the people in that part of the country were so poor that their women folk had not a decent thing to wear. तो उनको ये पता चला कि वो जिस इलाके में वो गए थे, गए थे वहाँ के लोग इतने गरीब थे कि वहाँ की औरतों के पास ढंग का कोई कपड़ा पहनने के लिए भी नहीं था। इसलिए therefore they kept away from public functions. इसलिए वो जो पब्लिक गैदरिंग्स होती थी, सभाएं होती थी, उसमें वो नहीं आती थी क्योंकि उनके पास इतना कपड़ा भी नहीं था। Gandhi ji was deeply pained to hear this. Gandhi ji को बहुत दुख हुआ, डीपली बहुत गहरा दुख हुआ ये सुनकर।
From that day he decided to wear the bare minimum of clothes. उस दिन से उन्होंने ठान लिया कि वो सिर्फ मामूली सा कपड़ा ही पहनेंगे, जिस कपड़े के बगैर बिल्कुल गुजारा ना हो उससे कुछ भी ज़्यादा नहीं पहनेंगे। तो हमने पहले पढ़ा था कि वो कितने दृढ़ निश्चय के थे, जब वो कोई चीज़ डिसाइड कर लेते थे तो उसको कर गुजरते थे। तो फिर क्या हुआ जब उन्होंने डिसाइड किया तो from that day he decided to wear bare minimum clothes, be it cold or hot, he never changed his simple dress. तो उस दिन के बाद से चाहे ठंडी हो चाहे गर्मी हो, कैसा भी मौसम हो, उन्होंने अपना कपड़ा कभी भी चेंज नहीं किया। वो वैसे ही धोती छोटी सी पहनते थे बस, और ऊपर कभी शॉल पहन ली, यही उनका कपड़ा बन गया। अभी क्या हुआ, Once he had gone to England to attend a very important conference. एक बार गांधी जी इंग्लैंड गए थे एक बहुत अहम कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए। कॉन्फ्रेंस यानी जहाँ बड़े-बड़े लोग आते हैं और बहुत अहम मसलों पर डिस्कशन होता है, तो वहाँ पर उनको बुलाया गया था। King George of England gave a reception to the participants of the conference at his palace. England के जो राजा थे उनका नाम था किंग जॉर्ज। उन्होंने क्या किया, एक रिसेप्शन रखा, एक दावत रखी। जो पार्टिसिपेंट्स थे, जो जो उस कॉन्फ्रेंस में आए थे, उन सब की अपने पैलेस में, अपने महल में उन्होंने दावत रखी। People received by the king have to dress up in a certain way. राजा के महल में जब कोई जाता है तो उसको एक खास तरीके से पहनावा पहनना पड़ता है राजा की शान के मुताबिक। At that time England ruled over India. उस ज़माने में इंग्लैंड भारत पर शासन करता था, भारत पर इंग्लैंड की हुकूमत थी। People in England wanted to know if Gandhi ji would change the style of his dress to see the king. अब इंग्लैंड के लोग को ये जानने की बड़ी जिज्ञासा हुई कि क्या गांधी जी अपने कपड़े को, अपने कपड़े के स्टाइल को राजा से मिलने के वक्त चेंज करेंगे या वो वैसे ही सिर्फ एक धोती पहन कर आएँगे। Gandhi ji made it very clear that he would be dressed in his usual way. Gandhi ji ने तो ये बहुत साफ कर दिया था कि वो वही कपड़ा पहनकर आएँगे जो वो हमेशा पहनते हैं, यानी वो धोती पहनकर ही आएँगे। Even when visiting the king of England, अगरचे वो इंग्लैंड के राजा से ही क्यों न मिलने जा रहे हो। He would wear the dress of the people whom he represented. वो उन्हीं लोगों का कपड़ा पहनेंगे जिनके तरफ से वो रिप्रेजेंटेटिव बनकर आए थे, जिनकी तरफ से वो आए थे, यानी भारत के लोग का जो कपड़ा था गरीब लोगों का, वो वही कपड़ा पहनेंगे। Gandhi ji was not bothered by what style of dress the British approved of. Gandhi ji को इसकी कोई परवाह नहीं थी, बॉदर्ड यानी उनको इसकी कोई परवाह नहीं थी कि ब्रिटिश लोग कैसे कपड़ा पहनना पसंद करते हैं, ब्रिटिश लोग को कैसा कपड़ा पसंद है, उसकी उन्होंने कोई परवाह नहीं की। So long as the poor people in his country did not have enough clothes to wear, जब उनके अपने मुल्क के गरीब लोगों के पास काफ़ी कपड़ा पहनने के लिए नहीं था, बहुत कम कपड़ा था, तो वो भी अच्छा कपड़ा नहीं पहन कर गए राजा के पास भी।
Finally, the king had to welcome at his reception this great man dressed in a simple loin cloth and a shawl. तो फाइनली आखिरकार क्या हुआ? <clears throat> राजा को अपने रिसेप्शन में, अपनी दावत में गांधी जी को वेलकम करना पड़ा। ग्रेट मैन यानी बहुत महान इंसान को कैसे वेलकम करना पड़ा? उसी साधारण से कपड़े में, यानी वो लॉयन क्लॉथ, नीचे छोटी सी धोती और ऊपर शॉल। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा गांधी जी ने क्या पहना, यही उनका हमेशा ड्रेस रहता था। The king himself was dressed quite extravagantly. राजा ने खुद तो बहुत ही भारी भरकम कपड़े पहने थे, एक्स्ट्रावेगेंटली बहुत ही शान शौकत वाले, बहुत महंगे। Gandhi ji was asked whether he had enough clothes on for the meeting with the king. Gandhi ji से किसी ने सवाल किया कि आपने इतने कम कपड़े पहने हैं, क्या ये कपड़ा काफ़ी है एक राजा से मिलने के लिए, ये कपड़ा काफ़ी है क्या? तो he replied that the king had enough clothes on for both of them. तो गांधी जी ने एक मजाहिया तौर पर जवाब दिया कि राजा ने हम दोनों के लिए काफ़ी हो जाए इतने कपड़े पहन लिए हैं, यानी मेरे, मेरे हिस्से का कपड़ा भी राजा ने ही पहन लिया है, इतना ज़्यादा कपड़ा राजा ने पहना था। तो बहुत अच्छा जवाब दिया गांधी जी ने। Millions of poor people in India felt happy that Mahatma Gandhi dressed like them. लाखों जो इंडिया के गरीब लोग थे, मिलियंस यानी लाखों, वो बहुत खुश हुए कि गांधी जी ने उन जैसा ही कपड़ा पहना। Although Mahatma Gandhi did not use any destructive weapons, he had millions of staunch followers. अगरचे महात्मा गांधी के पास कोई दुनिया को तबाह करने वाले हथियार नहीं थे, इसके बावजूद उनके पास लाखों स्टॉन्च फॉलोअर्स थे। स्टॉन्च यानी एकदम लॉयल, एकदम वफादार, वफादार उनके मानने वाले लाखों में थे। अगरचे उनके पास कोई हथियार, कोई आर्मी नहीं थी, फिर भी लोग उनसे इतनी मोहब्बत करते थे। Gandhi ji showed all the suppressed people in the world the new path of satyagraha. Gandhi ji ने जो दुनिया भर के सप्रेस्ड पीपल, जिनको दबाया गया हो, जिनके हक छीने गए हो, ऐसे लोगों को एक नया रास्ता दिखाया। वो रास्ता क्या था? सत्याग्रह का रास्ता। यानी इससे पहले जो इनकलाब आए थे, फ्रांस में आया था, रशिया में आया था, वो सब लड़ाई के ज़ोर पर, हत्या के ज़ोर पर आया था। राजा महाराजा जो उस वक्त रूलिंग थे, उनको लोगों ने उनका तख्ता पलट करके उनको मार कर फिर अपनी हुकूमत कायम की। लेकिन गांधी जी ने जो नया रास्ता दिखाया, चाहे तुम्हारे ऊपर कितना ही जुल्म क्यों ना हो रहा हो, तुम इसको चेंज कर सकते हो बगैर किसी वायलेंस के, अहिंसा के साथ सत्याग्रह करते हुए, यानी सच की लड़ाई बगैर किसी हिंसा के। ये रास्ता गांधी जी ने पूरी दुनिया के लोगों को दिखाया। He is remembered for his greatness not only in India but in all parts of the world. तो इसकी वजह से गांधी जी को याद किया जाता है, उनकी ग्रेटनेस, उनकी महानता को पूरे दुनिया में याद किया जाता है, सिर्फ भारत में ही नहीं, दुनिया के हर हिस्से में गांधी जी की इस महानता को माना जाता है, उनको बहुत बड़ा लीडर लोग मानते हैं।
तो ये लेसन था बच्चों गांधी जी के बारे में। तो इसको अच्छे से आप लोग एक बार अच्छे से रीड कर लो। इसके क्वेश्चन आंसर्स हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। जब तक के लिए बाय बाय।